सवाल ऐसा पूछा है कि शरण में जाने की जरूरत है क्या? मैं किसी के शरण में नहीं जा पाया, इसलिए मैं सम्मोहन का अनुभव नहीं ले पाया। शरण में जाने की जरूरत नहीं। hypnosis का अनुभव लेने के लिए, और जब हम अनुभव की बात करते हैं तो जनरली डीप ट्रांस या मीडियम ट्रांस की बात करते हैं। मेरा खुद का अनुभव आपको बताऊंगा। मैंने करीबन चार से पांच हजार लड़के लड़कियों पर डीप ट्रांस में डालकर उन पर प्रयोग किए हैं। Personality development through self hypnosis, इसके क्लासेस मैं करीबन पच्चीस साल के ऊपर चलाते आया हूं। ढाई से तीन लाख स्टूडेंट्स मेरे हो चुके हैं। यह सब करने के बावजूद मैं खुद आज तक मीडियम ट्रांस का भी अनुभव नहीं ले पाया, क्योंकि मैं जिस ढंग से अपने आप को बदलते गया, स्टबॉर्न बनते गया हर चीज के बारे में। पहले बहुत अंधविश्वासी था, छोटी-छोटी बातों से डिस्टर्ब हो जाता था, मेलनकॉलिक पर्सनालिटी थी, ये सब बातें मैंने आपसे कही हैं। मैंने अपना व्यक्तित्व इतना बदला, उसके बाद में मैंने सम्मोहन का अनुभव लेने का प्रयास किया। सनातन संस्था के प्रमुख डॉक्टर जे बी आठवले, इनसे भी मेरा दोस्ती करने का उद्देश्य क्या था कि भाई ये इस क्षेत्र के एक तज्ञ व्यक्ति है, मैं केवल पढ़कर इस क्षेत्र में तज्ञ बनने की कोशिश कर रहा हूं, शायद उनसे मुझे कोई और ज्यादा नॉलेज मिले, हो सकता है कि उनके जरिए मैं डीप ट्रांस में जाने का अनुभव प्राप्त करूं। धीरे धीरे जब रिसर्च ओरिएंटेड मेरा अभ्यास आगे होते चला गया, तब मुझे पता चला कि हर व्यक्ति का एक सीलिंग पॉइंट होता है, वो उसको क्रॉस करना बड़ा मुश्किल होता है। मुझे ये एक्सेप्ट करने के लिए नौ दस साल लग गए कि भाई मैं डीप ट्रांस का अनुभव नहीं ले पाता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं, मीडियम ट्रांस का अनुभव नहीं ले पाता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर भी मैं जब से मैंने ये वर्कशॉप शुरू की है नाइनटीन नाइंटी वन से, तब से डेली रोज एक भी दिन खड़ा न करते हुए, एक भी दिन न टालते हुए मैं सम्मोहन का प्रयोग अपने आप पर करता हूं, यानी सजेशन देता हूं, उसकी प्रैक्टिस करता हूं, और इसी कारण काफी चीजें मैं अपने जिंदगी में बहुत अच्छे ढंग से हैंडल भी कर पाता हूं। एक भी गैप नहीं होने देता। कम से कम महीने में अट्ठाईस दिन तो भी मैंने ये प्रैक्टिस करनी ही ऐसा तय किया और इतने सालों से अमल में ला रहा हूं। और आज तक मैंने कभी सम्मोहन में विजुअलाइज तक नहीं किया, इसका मतलब मीडियम ट्रांस का भी अनुभव नहीं लिया। जबकि मैंने लोगों के मुंह से, जिनको मैंने सम्मोहन में डालकर उन पर प्रयोग किए, या फिर मेरे वर्कशॉप में जो आते हैं वो अपने अनुभव सुनाते हैं, मुझे लगता है ये अनुभव मुझे भी आना चाहिए, लेकिन मैं नहीं ले पाता हूं। मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि मेरा सीलिंग है, उसके ऊपर मैं नहीं जाने वाला, मैं इतना ही जाने वाला हूं, फिर भी सम्मोहन का बहुत अच्छे ढंग से उपयोग कर सकता हूं। तो आपके बारे में भी ये शरण की बात नहीं है।
आपका माइंड जिस ढंग से डेवलप हुआ है उसमें आप डीप ट्रांस में जाने की क्षमता नहीं रखते हो, मीडियम ट्रांस में जाने की क्षमता नहीं रखते हो, और इसलिए आप उस ढंग से उस अनुभव को नहीं ले सकते हो। लेकिन हर व्यक्ति, मैं हूं, आप हो, कोई भी हो, कम से कम हिप्नोटिकल स्टेट में और लाइट ट्रांस में जा सकता है। और सम्मोहन के जो भी अपने व्यक्तित्व के लिए फायदे हैं, जिसके बारे में हम आगे के सेशन में बात करने वाले हैं। Next Friday, Saturday, Sunday gap है, क्योंकि मेरे संगठन का एक महत्व का शिविर है। उसके आगे का जो भी फ्राइडे आएगा तब हम सम्मोहन का आगे का विषय लेंगे। तब ये सम्मोहन के फायदे हमारे जीवन में व्यक्तित्व विकास के लिए हम कैसे ले सकते हैं उसकी बारीकियों में जाएंगे। तब मैं आपको बहुत अच्छे ढंग से ध्यान में लाकर दूंगा, ध्यान में लाकर दूंगा कि कोई भी व्यक्ति जो केवल हिप्नोटिकल स्टेट में भी जा सकता है वो भी इसके सब फायदे उठा सकता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और नोटिफिकेशंस पाने के लिए कृपया बेल आइकन दबाएं।